दोस्तों बात की तो यहाँ पर मैं एक Made in India OS को यहाँ पर ढूंढ रहा था, यानी कि एक ऐसा ओएस जो इंडिया में बनाओ। लेकिन यहाँ पर दिक्कत यह कि ज्यादातर जो ओएस रहते हैं वो काफी ज्यादा पुराने और मोबाइल फोन के लिए मिलता नहीं है। लेकिन हाल ही में एक shark tank के एक एपिसोड में काफी इंटरेस्टिंग स्टार्टअप आया था और उन्होंने अपना PrimeBook दिखाया था और उसके अंदर उन्होंने बोला था कि यहाँ पे हमारा Prime OS है जो कि Made in India. और इसके बाद मेरे दिमाग में क्यूरियोसिटी है और मेरे को लगा कि पता लगाना चाहिए कि एग्जैक्टली है कैसा और इसको टेस्ट कैसे करना चाहिए। हालांकि PrimeBook अभी अवेलेबल नहीं है, इसे प्री बुकिंग एरा के अंदर चल रहा है और बात की जाए तो ये मार्च के अंदर इसकी डिलीवरी शुरू होंगी, यानी कि तब तक हम PrimeBook को यहाँ पे देख नहीं सकते। लेकिन एक इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर पता चले कि यहाँ पे इसके अंदर जो Prime OS होता है ना, उसको तो हम यहाँ पे चेकआउट कर ही सकते हैं क्योंकि वो चीज वहां पे पब्लिकली अवेलेबल है। तो मैंने उसको डाउनलोड किया, इंस्टॉल किया, क्योंकि मेरे पास एक laptop रहता है जिसके अंदर सारी चीजें मैं करता रहता हूं और उसके अंदर एक एक्सपीरियंस लेने की कोशिश करी एग्जैक्टली PrimeBook है कैसा या फिर Prime OS का एग्जैक्टली फीचर्स वगैरह आपको क्या देखने को मिलेंगे। काफी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट लगता है ना कि एक प्रॉपर एंड्रॉइड वाला ओएस जो कि इंडिया में बना है। चलिए इन सबको चेक करते हैं और देखते हैं कि ये चीज यहाँ पे किस तरीके से काम करती है। तो सबसे पहले बात करना चाहूंगा कि जो Prime OS होता है ना, इसको यहाँ पे अवेलेबल कर सकते हैं एक्स एटी सिक्स वाले आर्किटेक्चर यानी कि इंटेल एएमडी वाले प्रोसेसर के लिए, और जो रास्पबेरी पाई आता है ना उसके अंदर भी इस चीज को चलाया जा सकता है। मैंने इसका एक्स एटी सिक्स वाला वर्जन यहाँ पे डाउनलोड किया और इसको यहाँ पे बूटअप किया और इसका जो बूट लोगो रहता है वो काफी इंटरेस्टिंग लगता है। उसके बाद कुछ चीजें यहाँ पर मैंने सेटअप वगैरह करी और उसके बाद बात की जाए तो यहाँ पे जब इसका जो प्रॉपर सेटअप हो गया तो यहाँ पे देखा जाए तो एक हाइब्रिड वाला फीलिंग आए, यानी कि विंडोज और एंड्रॉइड के अंदर जो मिक्स फीलिंग होता है वो, और ये चीज Prime OS के यहाँ थोड़ी सी लगे। यहाँ पे आपको डेडिकेटेड स्टार्ट बटन देखने को मिलता है और उस स्टार्ट बटन के अंदर जैसे आप सारी ऐप इंस्टॉल है सिस्टम के अंदर वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे जो टॉप राइट कॉर्नर होता है वहां पे आपको क्विक टॉगल्स देखने को मिलती है, नोटिफिकेशन बार है, आप वाईफाई ऑन ऑफ कर सकते हैं, ब्लूटूथ को चालू बंद कर सकते हैं। यहां तक कि इसके डेस्कटॉप पे आपको गूगल का प्ले स्टोर भी देखने को मिलेगा। हालांकि बात की तो ये बीटा वर्जन और जो Prime OS 2.0 जिसको वर्जन में यहाँ पे चला रहा हूं, ये वर्जन एक साल पहले लॉन्च हुआ था और इसीलिए अभी भी Android 11 पे बेस्ड है। क्योंकि बात की जाए इन्होंने एंड्रॉइड को बेस लेते हुए पूरा का पूरा ओएस को यहाँ पे डिजाइन किया। बेसिकली इन्होंने यहाँ पर क्या किया कि एंड्रॉइड लिया, लेकिन एंड्रॉइड होता है मोबाइल फोन और टैबलेट के लिए, वो टच स्क्रीन डिवाइसेस के लिए ऑप्टिमाइज होता है। उन्होंने वो टच स्क्रीन निकालते उसको कीबोर्ड और ट्रैक पैड जो माउस होता है ना उसके हिसाब से उसको मैप कर दिया कि कीबोर्ड और माउस के साथ भी आप अच्छा एक्सपीरियंस ले सके और एक फेमिलियर एक्सपीरियंस ले सके। और नॉर्मल जो आपका ओएस आता है उससे काफी इंटरेस्टिंग है, यानी कि कुछ चीजें उन्होंने अपना करने की कोशिश करी, जैसे कि आप मल्टीपल ऐप आपस में खोल सकते हो और उनको छोटे-छोटे विंडोज में खोल सकते हो और आपस में उन्हें रिसाइज भी कर सकते हैं। इसके अंदर राइट क्लिक होता है जो अक्रॉस द ओएस यहाँ पे काम करता है। ऊपर से बात की जाए तो यहाँ पे परफॉर्मेंस भी काफी अच्छी स्मूथ देखने मिलती है। यहां तक की बात करें तो प्ले स्टोर भी है, प्ले स्टोर से एप्स डाउनलोड की जा सकती है। इसी के साथ ही एपीके भी इंस्टॉल की जा सकती है। यहाँ पर मैंने यूट्यूब का एपीके डाला और सरप्राइजिंगली 1080p video बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे चल रहा था। इसी के साथ ही बात की जाए तो क्रोम वेब ब्राउजर भी मैंने यहाँ पे डाला, मल्टीपल टैब्स आप ओपन कर सकते हैं। डिफॉल्ट में पूरी तरीके से क्लीन है, सिर्फ यहाँ पे गूगल का प्ले स्टोर देखने को मिलता है। डेट से ब्राउजर भी डिफॉल्ट वाला दे रखा है, एक एडिटर दे रखा है, टर्मिनल दे रखा है, कोई ऐसी ऐप यहाँ पे देखने को नहीं मिलती।
यानी कंप्लीट क्लीन रखने की कोशिश करिए, सिर्फ एक गूगल का प्ले स्टोर यहाँ पर डाला है उन्होंने, उसके अंदर भी चीजें आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। और बेसिकली बात मैं यहाँ पे समझ गया कि जो Prime OS यहाँ पे बनाया गया ना, ये बेसिकली बनाया गया था यहाँ पे गेमिंग के लिए, जिसके अंदर आप पीसी के अंदर एंड्रॉइड के गेम्स आपको खेलने तो अच्छे तरीके से आप खेल सकते हैं, बेटर एक्सपीरियंस ले सकते हैं। और ये चीज करी क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर गेम सेंटर जैसी चीज देखने को मिलती है। और उसका काम पता है यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अगर आप कोई भी गेम अगर आप खेलेंगे ना तो उसके जो कंट्रोल्स होंगे उसको कीबोर्ड और ट्रैक पैड के अंदर मैप करेगा। कुल मिला के बात की कि मैंने सबवे सर्फर यहाँ पर खेला और डब्ल्यू ए एस डी जो कीज होती है ना उसका यूज करके यहाँ पर ये चल रहा था। काफी इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंस था। इसके साथ यार किसी कोई बैटल रॉयल गेम खेलना है तो वो चीज भी यहाँ पे पॉसिबल है, कीबोर्ड माउस का यूज करके पूरी तरीके से खेल सकता है और पीसी की पावर का यहाँ पे यूज कर सकता है। और Prime OS टोटली फ्री है तो कोई भी इंसान इसको चीज को यहाँ पे चेकआउट कर सकता है। लेकिन बात यहाँ पर यह कि अभी भी बीटा स्टेज के अंदर पूरी तरीके से पॉलिश नहीं था। यहाँ पे कुछ ग्लिचेस भी देखने को मिले, जैसे कि ब्राउजर था वो क्रैश हो रहा था जब मैंने मल्टीपल टैब यहाँ पर ओपन कर दिए। और ऊपर से बात की जाए तो जब थोड़ा रिसाइजिंग वगैरह कर रहे थे ना तब कुछ दिक्कतों का यहाँ पर सामना करना पड़ा, लेकिन ओवरऑल काफी स्मूथ तरीके से चीज चल रही थी। लेकिन बात की जाए तो इस चीज को ये लोग PrimeBook के अंदर किस तरीके से ले गए तो इसके बारे में मैंने डिग आउट करने की कोशिश करी। एक बात पर को यहाँ पता चली कि एग्जैक्टली मैं यहाँ पे प्लान यही था कि देखो जो Prime OS है वो प्राइमरली एंड्रॉइड गेम्स को अच्छे तरीके से पीसी पे चलाने के लिए बनाया गया है, लेकिन जो PrimeBook है ना वो एजुकेशनल ऐप्स को चलाने के लिए बनाया गया है, क्योंकि काफी सारी जो एजुकेशनल ऐप्स होती है जैसे बायजूस वगैरह वो सब अवेलेबल होती है आपके एंड्रॉइड के अंदर, वो पीसी वर्जन आता नहीं है। इसीलिए पीसी के ऊपर अच्छे तरीके से चले, यानी कि एक कोई ऐप अगर आपको एजुकेशनल ऐप चलानी है, मोबाइल फोन और टैबलेट पे चलानी है तो उतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं रहेगा, लेकिन इसके laptop के ऊपर अगर आप चलाओगे ना तो आपको वहां पे अच्छा एक्सपीरियंस भी मिलेगा। साथ ही साथ आप साइड में छोटा सा विंडो खोल के नोट्स वगैरह भी ले सकते हो और साइड में कुछ रिसर्च करना है वेब ब्राउजर खोल के तो वो भी आप कर सकते हो। बेसिकली सस्ते में एक चीज निकाली है और जो एंड्रॉइड का जो एक्सपीरियंस है वो डाला है, प्लस विंडोज जैसी कुछ फंक्शनलिटी डाली है जिससे लर्निंग कर्व कम रहा है बस। और नीचे इन्होंने एक टास्क बार दे रखी जहां पे आप सारी एप्लीकेशंस को क्लिक करके बंद भी कर सकते हैं। हालांकि Prime OS के साथ एक और दिक्कत मैंने फेस करी कि इसके अंदर जो बिल्ट इन स्क्रीन रिकॉर्डर है वो कंप्लीट तरीके से क्रैश कर रहा था, तो अनफॉर्चुनेटली तो हम इसकी जो स्क्रीन होती है वो यहाँ पर रिकॉर्ड नहीं कर पाए। तो ये बात हो जाती है यहाँ पे Prime OS की, काफी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है। लेकिन वहीं बात करें PrimeBook की, जैसा कि हमें पता है लगभग पंद्रह हजार रुपए के सेगमेंट में आएगा और यहाँ पे Jio Book जो ऑलरेडी आता है, लेकिन बात किया तो Jio Book का एक्सपीरियंस लोगों का इतना अच्छा नहीं रहा क्योंकि इसमें रैम कम है, स्टोरेज कम है, प्रोसेसर वीक है। जो PrimeBook उससे भी सस्ते रेट के अंदर आ रहा है, तो यहाँ पे इस चीज को सॉल्व कैसे कर रहा है। पहली चीज तो है कि PrimeBook के अंदर आपको बेटर स्पेसिफिकेशन है। देखो कुछ कुछ चीजें सेम है, इलेवन इंच का एचडी डिस्प्ले, कीबोर्ड है, ट्रैक पैड है, बेसिक चीजें देखने को मिलेंगी, लेकिन इंटरनली इसमें फोर जीबी की रैम है, सिक्सटी फोर जीबी की स्टोरेज है, जो आपको कंपेरेटिवली जो Jio Book आता है उससे ज्यादा देखने को मिल रही है। इसके साथ ही जो PrimeBook आता है ना, इसमें मीडियाटेक का प्रोसेसर है जो कि है mediatek kompanio 500। ये एक स्पेशली डिजाइन प्रोसेसर है जो क्रोमबुक्स के लिए बनाया गया था।
बिल्कुल। और देखा जाए तो इस laptop का मेन कॉम्पिटिटर है Jio Book लग रहा है, वो है ही नहीं, वो एग्जैक्टली क्रोम बुक है, क्योंकि इस टाइप की स्पेसिफिकेशन आमतौर पे क्रोम बुक्स के अंदर बीस हजार रुपए के सेगमेंट के अंदर आती है, लेकिन इस चीज का जो प्राइस होता है वो पंद्रह हजार रुपए तक ले गए ताकि बेटर एक्सपीरियंस डिलीवर किया जा सके। हालांकि प्रोडक्ट अभी हमारे पास नहीं तो फाइनल कमेंट नहीं कर सकते, लेकिन जो Prime OS है वो काफी अच्छा लगता है, प्लस Jio Book के कंपैरिजन में ज्यादा बेटर हार्डवेयर स्पेसिफिकेशन को यहाँ पे डिलीवर कर रहा है, जो एक यहाँ पे काफी अच्छी चीज हो जाती है। क्योंकि देखा तो Jio Book बहुत ही entry-level laptop है और वहां पे एक्सपीरियंस नहीं हो पाता, लेकिन एक यूजेबल एक्सपीरियंस डालने की कोशिश करिए। अब बात करें जो Prime OS PrimeBook रहता है ना, ये स्पेशली डिजाइन किया गया बारह साल से अट्ठारह साल के बच्चों के लिए, यानी कि जो स्टूडेंट्स होते हैं जिनको सिर्फ बेसिक काम करना है, कुछ नोट्स लेने, ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करनी है, कुछ ऐप चलानी है एजुकेशनल वाली, और कुछ इंटरनेट के थ्रू रिसर्च करनी है, कुछ असाइनमेंट्स वगैरह करने हैं, बेसिक उन्हीं काम के लिए। जैसे हम एक एडवांस लेवल पे बढ़ते हैं ना, ये चीज उसके लिए बिल्कुल ही नहीं है। इवन मैं खुद बोलूंगा कि Jio Book भी नहीं, इवन क्रोम बुक्स भी नहीं है। जब क्रोम बुक्स के अंदर मेजोरिटी जो एप्स होती है वो वेब बेस्ड होती है, इसके अंदर सारी चीज इसके हार्डवेयर पर रखने की कोशिश करिए। लेकिन इसके बाद एक इंपॉर्टेंट बात ये कि आगे चल के कोई भी स्टूडेंट अगर इसको लेता है तो उसके बाद उसे कहीं ना कहीं यहाँ पे इसे अपग्रेड करना पड़ेगा प्रॉपर विंडोज laptop में, क्योंकि जब विंडोज laptop में फंक्शनलिटी बहुत तेजी से बढ़ जाती है, उसके अंदर आप बहुत सारी चीजें कर सकते हैं, वो एक लिमिटेशन अभी भी यहाँ पर है। तो कुल मिला के बात किया तो एक अच्छा इन्होंने यहाँ पे ओएस डिजाइन किया और प्रॉपर AOSP वाली जो रोम रहती है ना उसको लिया और उसको अंदर हैवी कस्टमाइजेशन करके यहाँ पे उतारा है, और एक काफी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है। अच्छा लगा कि इंडियन स्टार्टअप्स भी इस टाइप की कुछ चीजें यहाँ पे कर सकते हैं और देख के अच्छा लगा कि एक अच्छा एक्सपीरियंस देने की कोशिश की गई, खास तौर पे गेमिंग का एक्सपीरियंस और टच स्क्रीन वाली चीज को यहाँ पे कीबोर्ड माउस के अंदर मैप करना, वो एक अच्छी चीज थी। तो ये एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट मेरे को लगा। हालांकि Prime OS को हमने थोड़ा बहुत टेस्ट किया तो इंटरेस्टिंग था, हालांकि कुछ बग्स वगैरह फेस करने को मिले। उम्मीद करते हैं कि जो PrimeBook वगैरह आए इनका मार्केट के अंदर तो वो भी काफी पॉलिश प्रोडक्ट हो, लेकिन अभी आप उसे यहाँ पे खरीद नहीं सकते सैडली। तो यार आप क्या चाहते हो कि फ्यूचर में हम PrimeBook को ले और उसके ऊपर कोई वीडियो वगैरह बना के दिखाएं, तो इस बारे में आपका जो ओपिनियन है बात मुझे नीचे आप कमेंट के अंदर बता सकते हो। बाय the way जो Made in India OS यहाँ पर मैंने ट्राई किया Prime OS, इस बारे में आप लोग के ओपिनियन है ये बात भी आप मुझे नीचे कमेंट के अंदर बता सकते हैं। कुल मिला के बात की जाए तो एक एंड्रॉइड ही है लेकिन एक laptop के ऊपर चल रहा है, सिंपल सी लैंग्वेज में बात यही है। तो thank you आपको वीडियो देखने के लिए, मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट मंथ के अंदर। Good bye.